नमस्कार PMLS India private limited आज 22 बारह 2023 को AC coach attendant boy post के लिए अलीपुर दुआर डिवीज़न के लिए हमारा चार आदमी ज्वाइनिंग किया है। तो आप लोगों को पता है वीडियो किसी लिए बनाया जाता है। ये वीडियो इसी कारण में बनाया जाता है जे हम लोग लड़का को जो रिक्रूट किया है वो गलत बोल के घुसाया क्या सच बोल के घुसाया, क्या लड़का गलत सुन के घुसा क्या सच सुन के घुसा है, ये प्रूफ इधर में रहता है। क्योंकि हमारा कंपनी का रूल्स है कोई भी लड़का ज्वाइनिंग करता है तो उसका वीडियो इधर में बनता है, उसका एग्रीमेंट बनता है। क्योंकि एग्रीमेंट और वीडियो नहीं बनाने से बाद में बहुत दिक्कत होता है। ऐसा हो सकता है जब हम लोग भी गलत बोल सकता है, क्या लड़का भी हमारा नाम में गलत बोल सकता है। pmls कंपनी का काम है रेलवे में जितना सारा बड़ा बड़ा टेंडर होता है वो टेंडर में मैन पावर का जितना ज़रूरत होता है वो मैन पावर का पूरा सपोर्ट देता है pmls company. Rules and regulation का थ्रू ये कंपनी में रिक्रूट किया जाता है। कोई गलत बोल के इस कंपनी में रिक्रूट नहीं होता है। और जो लड़का होता है कोई डायरेक्ट आता है, कोई एजेंसी थ्रू आता है। ये कोई गवर्नमेंट जॉब नहीं है, ये प्राइवेट जॉब है। तो पहले हम परिचय करेंगे लड़का लोगों का साथ, ये लड़का लोग कहाँ से आया है, कौन एजेंसी से आया है और सब सुन के घुसा है कि नहीं, ये सब हमारा आ, कारण इसमें दिया जाएगा। अभी हम परिचय करेंगे। भाई आपका नाम क्या है?
आलोक बर्मन।
अलग बर्मन, आप कहाँ से आए हो?
उत्तर दिनाजपुर।
उत्तर दिनाजपुर मतलब नॉर्थ बंगाल, नॉर्थ बंगाल।
नॉर्थ
अच्छा, आपका नाम क्या है?
रंजन बर्मन।
रंजन बर्मन, आप कहाँ से आए हो?
दक्षिण दिनाजपुर।
साउथ बंगाल से। साउथ बंगाल, साउथ दिनाजपुर से।
दिनाजपुर,
अच्छा, आप लोग इस कंपनी में डायरेक्ट आए हो, जो यूट्यूब चैनल है, जो फेसबुक चैनल है, जो वेबसाइट है pmls का, उधर से आप लोग रेफरेंस नंबर लेके डायरेक्ट फ़ोन करके आप लोग आए हो। आपको सुमित, क्या नाम है सुमित का?
सुमित बर्मन।
सुमित बर्मन, सुमित बर्मन लेके आए हैं। अच्छा, आपका नाम क्या है बाबू?
कुशल मुर्मू।
कुशल मुर्मू। अच्छा, आप कहाँ से आए हो? बांकुड़ा से, वेस्ट बंगाल का बांकुड़ा डिस्ट्रिक्ट से। आपका नाम क्या है?
अमजद हुसैन भंगी। आप कहाँ से आए हो? बांकुड़ा, वेस्ट बंगाल का बांकुड़ा से। आपका आपका एजेंसी का नाम क्या है? टीके कंसल्टेंसी, जो आपका तनुश्री मैडम उसका ऑनर है, उधर से आप लोग आए हो। देखिए टीके कंसल्टेंसी क्या जेएमटी ग्रुप क्या बहुत बड़ा बड़ा कंसल्टेंसी हम लोगों को आदमी देता है। नॉर्थ बंगाल में जेएमटी ग्रुप ऐसा बहुत बड़ा बड़ा कंपनी है, हमारा एजेंसी है, जो एजेंसी लोग हमको आदमी प्रोवाइड करता है। तो ये एजेंसी लोग आपको जब लेके आया है, सब बोल के लेके आया है, आप लोग सब सुना है काम क्या है, क्या सिस्टम है। तो बाद में कोई दिक्कत होगा, आप लोग कोई गड़बड़ करोगे तो हम एजेंसी से समझ लेंगे, आपसे कोई कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो इसी कारण में हम लोग एजेंसी से आदमी लेते हैं। तो बात यही है, आप लोगों को पता है आप किस काम में जा रहे हो, काम क्या है आपका? कोच अटेंडेंट बॉय का काम है, जो बेडरोल देने का और लेने का काम है। अच्छा, आपका खाने का खर्चा 200 से 250 रुपया चार दिन का होगा। आपका सैलरी पंद्रह हज़ार चार सौ पचास तीस दिन का, P A P S I काट कूट के चौदह हज़ार का आसपास। आप पूरा ड्यूटी करोगे, नहीं तो जितना कम ड्यूटी करोगे उतना ही सैलरी आपको मिलेगा। बेडरोल चोरी क्या कंबल चोरी होगा, जो लॉसेस आएगा वो आपका सैलरी से काटा जाएगा, लेकिन पहले महीना कुछ नहीं काटा जाएगा, क्योंकि हम पहला महीना रिस्पॉन्सिबिलिटी हम लेंगे। लेकिन आपको सिस्टम से काम करना पड़ेगा, ऐसा नहीं जो हम लेंगे मतलब आप जितना सही चोरी हो जाए उतना होगा तो आपको हम कंपनी से निकाल भी देंगे। निकाल देंगे मतलब ऐसा नहीं कि आपको काम चला जाएगा, हम दूसरा कंपनी में आपको ट्रांसफ़र कर देंगे। काम से निकाल देंगे मतलब ऐसा नहीं कि आपको पूरा पूरी निकाल देंगे, आपको ट्रांसफ़र करके दूसरा कंपनी में हम डाल देंगे, वो आपको मानना पड़ेगा, ठीक है। रहने का जगह आपको फ्री में दिया जाएगा। आपका एक्स्ट्रा इनकम कैसे होता है, किस सिस्टम से होता है, वो भी आपको बताया गया है। अच्छा, और और कुछ क्वेश्चन है आप लोगों का? अच्छा, ये कोई गवर्नमेंट जॉब नहीं है, आप लोगों को पता है। इस कंपनी में जो पैसा डिपॉजिट मनी लगता है वो एक महीने का क्या डेढ़ महीने का जो लगता है वो कंपनी का किस कारण में लिया जाता है, जो हम लोग जो रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका लेते हैं, जो माल चोरी हो जाता है, लॉसेस हो जाता है, उस कारण में हम लोग लेते हैं। लॉस होगा तो उसमें हम भर्तुकी देंगे, ठीक है। तो आप लोगों को पता है किस कारण में डिपॉजिट लिया जाता है। तो आप लोग काम करने के लिए तैयार हो?
हाँ
आपका एग्रीमेंट बन गया है 58 इयर्स का। अच्छा, हम लोगों का टेंडर रहता है चार साल दो साल बाद में कभी भी टेंडर चेंज होगा तो जो कॉन्ट्रैक्टर आएगा वो आपको हैंडओवर करेगा, आपका काम कभी भी नहीं जाएगा। लेकिन आप चाहोगे तो हमारा साथ दूसरा कंपनी में भी जा सकते हो, आपको कभी भी काम से निकाल नहीं जाएगा। 58 इयर्स तक हम काम आपको देंगे, लेकिन आप चोरी करोगे, कोई गंदामी करोगे तो आपका काम चला जाएगा। ठीक है, तो हम यहाँ पर वीडियो समाप्त करते हैं। आप लोग काम करने के लिए तैयार हो? किसी का कोई ऑब्जेक्शन है? <coughs> नहीं है ना? तो ठीक है, हम वीडियो यहाँ पर समाप्त करते हैं।